आपके अपने परिवार एग्जाम पर मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। हम हैं एग्जाम पर कलम से क्रांति। साथियों, सब इंस्पेक्टर जो एसआई की पोस्ट होती है, दिल्ली पुलिस में दरोगा, और जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस होती है जैसे SSB, CISF, CRPF, BSF, Assam rifles, इन सब में सब इंस्पेक्टर की पोस्ट जो SSC के द्वारा, जिसे सीपीओ एग्जाम भी कहते हैं, उसके द्वारा भरी जाती है, जिसका कल ही नोटिफिकेशन आया है। 4 मार्च से 28 मार्च तक इसके फॉर्म भरे जाने। कुछ कुछ बेसिक जानकारी समझ लीजिए। दरोगा की पोस्टें 4000 से अधिक पोस्टें, 4 मार्च से 28 मार्च इसका फॉर्म फिल होगा, जबकि 9, 10 और 13 मई 3 दिन इसका सीबीटी वन होगा। इसमें दो चरण होते हैं, पहले एक एग्जाम होता है, फिर साथ ही इसका सेकंड एग्जाम जो होता है वो केवल इंग्लिश का होता है। चलिए उसके बाद में आ जाता है, अच्छे से याद रखिएगा, सब इंस्पेक्टर की जो पोस्ट होती है ये लेवल 6 की होती है। इसमें सैलरी वाइज देखेंगे ग्रुप बी नॉन गजेटेड। यदि आप सीएपीएफ की बात करोगे, सब इंस्पेक्टर जो दिल्ली पुलिस में होते हैं ये भी लेवल 6 होता है, लेकिन ये ग्रुप सी की मानी जाती है, ठीक है। चलिए उसके बाद में टेंटेटिव वैकेंसी देखेंगे तो जो दिल्ली पुलिस सब इंस्पेक्टर की जो पुरुष के लिए मेल कैंडिडेट्स के लिए जो वैकेंसी निकली है वो टोटल मिलाकर 125 है, और जो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए निकली है वो आप देखेंगे कुल मिलाकर जो पोस्टें सब इंस्पेक्टर की वो 61 पोस्ट है। तो लगभग आप ऐसा देखेंगे कि लगभग 186 के करीब ये मेल और फीमेल दिल्ली पुलिस है। और अगर आप सीएपीएफ देखेंगे तो यहां पर 4000 प्लस पोस्ट है, जिसमें BSF में ये टोटल 892, CISF में सबसे ज्यादा है पंद्रह यदि आप CRPF की बात करोगे तो ग्यारह सौ बहत्तर, आईटीबीपी दो सौ अठहत्तर, एसएसबी सशस्त्र सीमा बल जो होता है बासठ, कुल मिला के चार हजार एक, जिसमें छत्तीस सौ तिरानवे पुरुष के लिए, तीन सौ आठ महिलाओं के लिए। CISF और ये जो आपका CRPF होता है इसमें सबसे ज्यादा है, और तीसरे नंबर पर BSF। तो जब आप चॉइस दें तो ये चीज आप लोग ध्यान रखें। उसके बाद में इसमें रिजर्वेशन वगैरह सब कुछ बता रखा है। आगे आ जाते हैं अब सभी के लिए नेशनलिटी, भारत का नागरिक या नेपाल का नागरिक या भूटान का नागरिक, इस तरह से। एज लिमिट जो काउंट हो रही है वो 1 अगस्त को काउंट हो रही है, इस चीज को ध्यान दें। जो एज लिमिट है वो जुलाई में काउंट नहीं हो रही है, वो 1 अगस्त 2024 को काउंट हो रही है। 1 अगस्त 2024 20 से 25 वर्ष जनरल के लिए, 20 से 25 वर्ष, मतलब अगर कोई जनरल कैंडिडेट है तो उसका जन्म दो आठ उन्नीस सौ निन्यानवे से पहले और एक आठ दो हजार चौबीस 2004 के बाद का ना हो। बाकी जो S C S T OBC होते हैं सेंट्रल लिस्ट में उन्हें छूट है। एस सी एस टी पांच साल, ओबीसी तीन साल, एक्स सर्विसमैन तीन साल। इसके अलावा जो दिल्ली पुलिस की कैटेगरी है, दिल्ली पुलिस एसआई है, उसमें कुछ डाइवोर्सी, विडोज जो महिलाएं होती हैं उनको पैंतीस वर्ष तक, इस तरीके से भी है। बाकी जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट है उनके लिए भी इसमें एज में छूट दी हुई है। तो सबसे पहले एज का पता हो गया बीस से पच्चीस जनरल के लिए, एस सी एस टी पांच साल की छूट, ओबीसी तीन साल की छूट। उसके अलावा जो लोग एक्स सर्विसमैन इत्यादि हैं या डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं उनको छूट के बारे में जानकारी होने की आवश्यकता होती है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ये भी एक आठ दो हजार चौबीस को चाहिए, ये चीज ध्यान दीजिएगा। एक अगस्त दो हजार चौबीस तक या उससे पहले आपका ग्रेजुएशन का रिजल्ट आ गया हो, बीए, बीएससी, बीटेक, बीकॉम, बीसीए जो भी आपने की है, बीबीए, लेकिन उसका रिजल्ट एक आठ दो हजार चौबीस तक आ जाना चाहिए, या तो इस डेट पे या उससे पहले। अब आ जाता है इसमें आप सभी का, देखिए इसमें ध्यान दीजिएगा, जितने भी कैंडिडेट हैं जो सीबीटी वन क्लियर करेंगे उनको फिर physical endurance, physical standard test के लिए, मेडिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो उस समय एक आठ दो हजार चौबीस तक के ही डॉक्यूमेंट चाहिए, ना कि उसके बाद में। जो लोग दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर के पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं, पुरुष कैंडिडेट हैं, उनके पास नाप तोल दौड़ भाग जो होती है उस समय फिजिकल के समय पर एक लाइट मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस भी होनी चाहिए। इसकी जो वेबसाइट है, नई वेबसाइट आ गई है SSC की, S S C dot G O V dot in. हालांकि इन्होंने अभी भी पुरानी वेबसाइट का लिंक दिया है, S S C dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर यह नई वेबसाइट है SSC की, अब ये कार्यरत है। S S C dot N I C dot in पर अब उतनी डिटेल्स या फॉर्म नहीं भर पाएंगे। फॉर्म की जो डेट है वो कब है? चार मार्च से अट्ठाईस मार्च। इस चीज को आप सभी लोग ध्यान देंगे। उसके बाद में आ जाता है इसमें, क्योंकि इसको मेन इसको दिखाने का मकसद यही था, यहां पर ये सेंटर की लिस्ट है, पहले भर दोगे तो आपके पास का कोई सेंटर मिल जाएगा, जितना लेट करोगे उतना इसमें आपको लेट होगा। अब आ जाते हैं इसमें पेपर पैटर्न, क्योंकि सबसे पहले इसमें सीबीटी वन होता है, पेपर वन होता है, ध्यान दीजिएगा। इसमें क्या है चरण, सबसे पहले पेपर वन होगा, फिर आपकी नापतोल दौड़ भाग होगी, उसके बाद में पेपर टू मेडिकल और ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग के बाद में ट्रेनिंग और मौज। फिर सबसे पहले जो सीबीटी वन है इसमें कुल दो सौ क्वेश्चन आएंगे, पचास पचास चार सब्जेक्ट के, reasoning, GK GS, general awareness, general knowledge, maths और इंग्लिश, चारों के पचास पचास क्वेश्चन, टोटल दो सौ नंबर।
200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के, दो घंटे का पेपर होगा, कंप्यूटर पर 120 मिनट्स मिलेंगी। जीके इत्यादि भी इसके अच्छे लेवल का आता है, मैथ्स इंग्लिश भी अच्छे लेवल की आती है। पेपर टू केवल इंग्लिश का होगा, जिसमें 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के, ये भी दो घंटे का होगा, कंप्यूटर आधारित। नेगेटिव मार्किंग याद रखिएगा, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग है, तो सही के लिए अगर आपको एक नंबर मिल रहा है तो गलत के लिए आपके 0.25 नंबर ये काट दिए जाएंगे। ठीक है, चलिए भैया आगे आ जाते हैं। नॉर्मलाइजेशन इसमें जरूर होगा, इस चीज को आप सभी लोग ध्यान दें, नॉर्मलाइजेशन जरूर होगा। बाकी अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो आपको इसमें से कुछ ना कुछ फायदा जरूर मिलेगा। पेपर वन का यहां पे सिलेबस दे रखा है खूब डीपली, जो <coughs> जनरल मैथ रीजनिंग का पेपर होता है वही कुछ है, ऐसा नहीं कि कुछ इसमें से अलग हो। हाइट वगैरह की बात करें तो यदि आप मेल कैंडिडेट हैं, याद रखिएगा, अब स्पेशल कैटेगरी के स्टेट्स को छोड़कर अगर आप पुरुष कैंडिडेट हैं तो हाइट 170 सेंटीमीटर, चेस्ट 80 सेंटीमीटर बिना फुलाए और 85 सेंटीमीटर फुलाकर। बाकी जो शेड्यूल ट्राइब या हिल स्टेट से हैं उनको छूट दी गई है। जो महिला कैंडिडेट हैं उनके लिए हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, तो पुरुष 170 और महिलाएं एक सौ सत्तावन। दौड़ भाग की बात करें, दौड़ भाग अगर आप पुरुष कैंडिडेट हैं तो आपको दो प्रकार की तो दौड़ मारनी होगी, 100 मीटर 16 सेकंड में, 1600 मीटर साढ़े मतलब 6.5 मिनट में। लॉन्ग जंप 3.65 मीटर तीन चांस मिलेंगे, हाई जंप 1.2 मीटर इसमें भी तीन चांस मिलेंगे मेल कैंडिडेट के लिए। साथ में आपको शॉर्ट पुट साढ़े चार मीटर फेंकना होगा, कम से कम तीन चांस।